Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब लोग? और ये है संडे इवनिंग का दिन और आज मेरी ड्यूटी पड़ गई थी और मैं अभी जस्ट ऑफिस से आई हूँ और इस वक्त जो बज रहा है ये बज रहा है कुछ सात सवा सात का वक्त है। और मम्मी बस मेरा ही आने का वेट कर रही थी कि मैं आऊँ और मम्मी हम लोगों सबके लिए icecream बनाएँ। तो बहुत दिनों से हो रहा था कि icecream बनानी है, बहुत गर्मी पड़ रही है, लेकिन हो नहीं पा रहा था, कुछ ना कुछ हो रहा था तो और हम लोग बना नहीं पा रहे थे, मम्मी बना नहीं पा रही थी। तो आज देखिए मुहूर्त निकल आया है mango icecream बनाने का और बाहर आप देख सकते हैं बहुत बारिश है और मैं किस तरीके से लोकल ट्रेन नापती हुई आई हूँ मुझे पता है। बहुत बारिश है और ट्रेन भी रुक रुक के चल रही है। तो मम्मी ने देखिए mango icecream के लिए mango ले लिए हैं और उसको वो पील कर रही हैं। तो बारिश शुरू हो गई है मगर फिर भी गर्मी बहुत है और ठंडा पानी और ठंडी icecream खाने का बहुत दिल करता है। तो बस इसी डिमांड पे, अवनी की डिमांड और मेरी डिमांड में मम्मी ने बोला कि चलो मैं icecream बनाती हूँ mango. वैसे भी अभी सीज़न जल्दी ही ख़त्म हो जाएगा मैंगोज़ का क्योंकि बारिश शुरू हो गई है। लेकिन गर्मी अभी भी वैसे ही है, बहुत घमस है, बहुत ह्यूमिडिटी है। तो वही है लेकिन बस। और कल है मंडे मॉर्निंग और मुझे कल फिर सुबह उठ के साढ़े तीन बजे ऑफिस जाना है। तो आज मेरी ड्यूटी पड़ गई थी तो मैं जस्ट अभी आई हूँ, अभी मैं फ़्रेश होके और मम्मी का शूट करने लग गई हूँ। तो बस ये देखिए फटाफट मम्मी mango पील कर देंगी, साथ में मम्मी की चाय भी रखी हुई है और अवनी बीच बीच में आके देख लेती है कि क्या चल रहा है, कितना आगे बढ़ा icecream का प्रोसेस। तो बस यही है। और धीरे धीरे मम्मी देखिए पील कर रही हैं और अब सारे मैंगोज़ ऑलमोस्ट पील हो गए हैं, ये लास्ट का बचा हुआ है। और इसके पहले मम्मी ने कढ़ाई में अब जो मिल्क होता है वो काफ़ी औंटा के पहले ही रख लिया था। मैं ऑफिस में थी तो रख लिया था कि मैं आऊँगी तो फटाफट जल्दी से हो जाएगा, तो मिल्क पहले ही औंटा के रख लिया था कढ़ाई में, तो इसलिए अब उसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा औंटाने में। तो ये काफ़ी बड़ा काम पहले ही मम्मी ने करके रख लिया है। तो बस यही है। और बस अभी आज mango icecream मम्मी बना रही हैं तो वो आराम से हम लोग फिर कल शाम को खाएंगे और मेरे ऑफिस से आने के बाद, जब मैं ऑफिस से आ जाऊंगी 5 बजे तो हम लोग खाएंगे, तब तक वो अच्छे से जम भी जाएगी। और आप बाहर देख सकते हैं कितनी बारिश हो रही है, कितने घने काले बादल छाए हुए हैं और बहुत बुरी हालत है बारिश की। और अच्छा ही है, बारिश होना चाहिए, गर्मी भी बहुत हो रही थी तो बारिश तो होनी ही चाहिए। और ये देखिए सारे आए जो मैंगोज़ हैं वो मम्मी ने पील कर दिए हैं और छोटे-छोटे टुकड़ों में काट दिए हैं। अब यहाँ पे मिक्सी लगा ली है, अरेंज कर ली है और उसमें अब मम्मी मैंगोज़ के टुकड़े डाल रही हैं क्योंकि उसको हमें चलाना है मिक्सी में।
तो इसको बिल्कुल अच्छे से मैश कर देंगे, तभी जाके अच्छी icecream बनेगी, वरना लम्स आ सकते हैं। तो इसको अच्छे से ग्राइंड करना है मिक्सी में जितना देर हो सके, क्योंकि ज़रा से भी लम्स आते हैं तो वो बेकार लगता है icecream. तो बस वही है, देखिए फटाफट अभी एक एक करके मम्मी icecream के लिए आगे बढ़ रही हैं। और ये है वही औटाया हुआ दूध जिसके बारे में मैं बात कर रही थी। तो इसमें से थोड़ा सा दूध मम्मी ने कप में निकाला है, आ, वही है। तो अब आपको भी प्रोसेस देखने को मिल रहा है mango icecream का। आप लोग भी बनाते होंगे ज़रूर, लेकिन हम लोग इस तरीके से बनाते हैं, हम लोगों का ये मेथड है। तो उसी औटाए हुए दूध में से मम्मी ने एक कप ले लिया है और देखिए उसी mango के जो पल्प हैं उसमें डाल दिया है। और इसको अब हम इसको अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे, बिल्कुल महीन महीन। और आज के इस वीडियो में मैं आपको नहीं दिख रही होंगी क्योंकि मैं शूट कर रही हूँ मम्मी को, तो मैं इसलिए नहीं दिख पाई। और मैं ऑफिस से आई थी, बिल्कुल टायर्ड थी और मेरा बिल्कुल भी मन नहीं था कि मैं ऑन स्क्रीन आऊँ। तो बस मैं मम्मी का ही वीडियो ले रही हूँ और मुझे बहुत एंजॉय कर रही हूँ। देखिए आप मुझे मिरर में देख सकते हैं कि मैं कैसे वीडियो ले रही हूँ, सामने शीशे में मेरी रिफ्लेक्शन दिख रहा है। <laughs> तो बस यही है, देखिए अच्छे से ये ग्राइंड हो गया है और इसको मम्मी अभी निकाल लेंगी एक बोल में। तो झट से हमारी mango icecream रेडी हो जाएगी। और हमने फिर इसको नेक्स्ट डे खाया था मेरे ऑफिस से आने के बाद, बहुत यमी बनी थी, बहुत यमी। मतलब आप यकीन नहीं कर सकते कि वो घर की icecream है या वो बाहर की icecream है, उसको आप बोल नहीं सकते, बहुत ही टेस्टी बनी थी। और मम्मी पहले भी, मेरी शादी से पहले और शादी के बाद मम्मी हम लोगों के लिए mango ice cream, banana ice cream, milk shake, banana milk shake, mango milk shake, ये सब कुछ बनाती रहती थी और हमको पिलाती खिलाती रहती थी। बहुत कराए मम्मी ने, मेहनत बहुत करी है हम लोगों के पीछे, चाहे वो पढ़ाई हो चाहे वो खाना पीना हो, वो बहुत ज़्यादा मेहनत करी है। तो बस यही है कि अभी देखिए अवनी की डिमांड पर उन्होंने एक दिन हलवा भी बनाया था। ऐसे तो बनाती रहती हैं, लेकिन शूट मैंने वो एक ही दिन किया था और आज मैं icecream का शूट आप लोगों के सामने पेश कर रही हूँ।
और बस अभी हम लोग थोड़ी देर के बाद, अभी तो है टाइम, लेकिन कल मेरा ऑफिस है तो हम लोग टाइम से नौ बजे सो भी जाएंगे, तो क्योंकि कल ऑफिस है मेरा। और ये देखिए छोटा सा खरगोश प्यारा सा आ, हमने बालकनी से लेकर आए थे यहाँ पे, क्योंकि बाहर बा, बहुत बारिश हो रही है तो ये भीग जाएगा, तो इसलिए इसको अभी हम लोगों ने घर में रखा हुआ है, तो वो भी बैठा हुआ है। और ये देखिए बस हो चुका है icecream का काम। एक बार और मम्मी इसको चला लेंगी, तो बस फटाफट इसमें मम्मी को लगा कि थोड़ा सा और होना ज़रूरी है, तो थोड़ा मम्मी ने इसको एक बार और चला लेंगी और इसके बाद icecream बनके थोड़ी देर में बस रेडी हो जाएगी। और ये देखिए अच्छे से बिल्कुल ग्राइंड हो गया है पल्प और मिल्क आपस में फिट गया है खूब बढ़िया तरीके से, कोई लम्स भी नहीं है। और इसको देखिए अब हम लोग इसको निकाल लेंगे और इसको हम लोग सीधा इसी जो औटा हुआ दूध है इसमें मिक्स कर देंगे। तो ये देखिए किस तरीके से है। और बिल्कुल अभी ये ऐसा, अभी इसको फिर हम लोगों का सांचा भी है icecream का, उसमें डालेंगे तो ये बहुत टेस्टी लगेगा। और अवनी भी आ चुकी है देखने के लिए कि क्या स्टेटस है, कितना आगे बढ़ा icecream बनने का। मगर उसको बताया कि खाएंगे हम लोग कल शाम को, क्योंकि उसको जमना भी है फ्रीज़र में, अच्छे से उसको जमने दो, फिर जब शाम को तुम स्कूल से आ जाओगी, मैं ऑफिस से आ जाऊंगी, फिर ही हम लोग icecream एंजॉय करेंगे। तो देखिए उसको भी बड़ा शौक़ है, तो वो भी चमचे से वो icecream का मिला रही है। आ, मम्मी को लगा थोड़ा सा दूध थोड़ा और डालना चाहिए, तो वही मम्मी अभी फ्रिज फ्रिज से दूध निकाल रही हैं। और जो मिक्सी मिक्सर ग्राइंडर है उसमें से भी काफ़ी अभी उसमें मिक्सचर है, तो वो भी अभी धीरे धीरे मम्मी सारा एक एक करके कांच लेंगी, कुछ भी वेस्ट नहीं होने देती हैं वो। ये देखिए अच्छे से वो सब कुछ निकाल लेती हैं। और ये मिक्सचर बन के बिल्कुल रेडी हो गया है। और ये हमारे पास है icecream के सांचे, तो ये बहुत पुराने हैं, बहुत ही पुराने, मुझे तो याद भी नहीं है ये कब के हैं, मैंने कब लिए थे। अवनी भी पैदा नहीं हुई थी तभी लेके रख लिए थे और मैं बनाया करती थी icecream. और ये देखिए मम्मी एक एक करके इन सांचों में icecream का मिक्सचर डालेंगी धीरे धीरे, जिससे कि बाहर स्पिल आउट ना हो जाए। तो बहुत ध्यान से इसको डालना है और पूरा नहीं भरना है क्योंकि इसका कैप भी लगना है।
तो वही अवनी भी कह रही थी कि मुझे भी फ़िल करना है, मुझे भी दो। तो ये देखिए इसका कैप वो लगाने के लिए कह रही थी, तो मम्मी बोली कि जब सारे फिल हो जाएं उसके बाद तुम अपनी इसमें कैप लगा देना। तो देखिए उसको भी मन हो रहा है कि वो भी फिल करे, तो अभी देखिए मम्मी उसको भी देंगी फिल करने के लिए थोड़ी देर में। तो उसको बहुत एक्साइटमेंट है कि icecream बन के कब रेडी होगी, कब खाने को मिलेगी। उसको ये सब चीज़ें बहुत पसंद है और वो खुद भी उसको बनाने का शौक़ है, तो वो कभी ओरियो मिल्क शेक और चॉकलेट्स वगैरह बना बना बनाती रहती है, कभी पनीर सैंडविच, कभी चीज़ सैंडविच, कभी पास्ता, ये सब वो छुट्टी के दिन अपना बना बना के खाती रहती है और अपने पापा को भी खिलाती है। तो उसको बड़ा शौक़ है। तो ये देखिए बस धीरे धीरे icecream के खांचे फिल कर रही हैं मम्मी और अब आप देख सकते हैं कि कितना बढ़िया icecream बन के रेडी हो जाएगी। और जब इसको निकालेंगे सांचे से तो इसी शेप में वो सांचे से icecream बाहर आएगी। और बस यही है, देखिए अभी थोड़े से ही रह गए हैं सांचे भरने के लिए। और ये देखिए अवनी कैप लगाना शुरू कर रही है सब में और धीरे धीरे वो देखिए कैप लगा रही है। उसको बताया मैंने आप लोगों को, उसको बहुत शौक़ है इन सब चीज़ों का, तो धीरे धीरे वो कैप लगा रही है। लेकिन ये जो मेरा सांचा है इसमें से एक कैप मेरा बहुत पहले ही खो गया था, तो अब उसमें देखिए मम्मी क्या करती हैं, एक कैप मेरा बहुत पहले खो गया था जो कि पता नहीं किधर गया, तो मम्मी इसमें देखिए प्लास्टिक की स्पून लगा देंगी, तो कुछ नहीं से तो कुछ हो ही जाएगा, वो एटलीस्ट निकल के icecream बाहर ला सकते हैं। अगर कुछ नहीं लगाएंगे तो फिर निकालना icecream को टफ हो जाएगा। तो बस यही है, मम्मी ने उसमें प्लास्टिक की एक स्पून लगा दी है और इसको अब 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 मम्मी इसको फ्रीज़र में रख देंगी ध्यान से बिल्कुल, जिससे कि ये गिरे ना, बहुत ध्यान से इसको फ्रीज़र में रखना है। ये देखिए फ्रीज़र में रख रही हैं आराम से, क्योंकि अगर ये गिर जाएगा या कुछ टेढ़ा मेढ़ा हो जाएगा तो फिर icecream भी स्पिल आउट हो सकती है, तो बहुत ध्यान से इसको रखना है। तो वही मम्मी अभी रख रही हैं और अब इसको रात भर हम इसको छोड़ देंगे फ्रीज़र में आराम से जमने के लिए, कोई जल्दी नहीं है। और बस अब हम लोग रेडी होंगे डिनर के लिए। और थोड़ा सा ये मिक्सचर बच गया था, तो ये हम लोग बाहर से icecream लाए थे, ओरियो की चॉकलेट वाली icecream, उसका डब्बा बचा हुआ था, मैंने साफ़ करके रख लिया था, तो बाकी icecream मम्मी इसमें डाल देंगी।
बाकी तो सांचों में आ गई और बाकी इसमें ओरियो का जो हम लोग icecream लाए थे कंटेनर वो खाली पड़ा हुआ था तो उसमें बाकी डाल देंगी। तो वही है। तो बस अभी इसमें डाल के इसको भी फ्रीज़र में रख देंगी तो हमारी अच्छी खासी क्वांटिटी icecream की रेडी होके कल हमको मिलेगी और हम लोग आराम से इसको एंजॉय करेंगे धीरे धीरे। एकदम से भी नहीं खाते हैं वरना गला बैठ जाता है, बेकार में खांसी जुकाम हो जाता है, तो हम लोग धीरे धीरे ही icecream एंजॉय करते हैं। और ये है नेक्स्ट डे शाम का वक्त, मेरे ऑफिस से आने के बाद का ये वक्त है, नेक्स्ट डे मंडे इवनिंग है ये। और देखिए अभी icecream की वेट हो रहा है। अवनी बोल रही है मम्मा आप कब आओगे ऑफिस से, icecream खानी है। मैंने कहा बस मैं आ जाऊंगी 5 बजे, मैं ट्रेन में थी तब उसका फ़ोन आया था। और ये देखिए अभी icecream मम्मी ने निकाल ली है और बिल्कुल जम के रेडी है और ज़रा भी अवनी से वेट नहीं हो रहा था, उसको बहुत जल्दी हो रही थी। तो बस अभी हम लोग icecream एंजॉय करेंगे। और आप लोगों को वीडियो अच्छा लगे, पसंद आए तो आप लोग लाइक और कमेंट ज़रूर करा करिए, शेयर भी कर सकते हैं अपने फ्रेंड्स और फैमिलीज़ को मेरे वीडियोस। और जो नए हैं इस चैनल में, मेरे व्लॉग में, वो प्लीज़ बिना सब्सक्राइब करे मत जाइएगा। और साथ में एक बेल आइकन होता है उसको भी प्रेस ज़रूर करिएगा। और आज तो ये मम जो मेरा वीडियो था ये पूरा मेरी मम्मी के ऊपर डेडिकेटेड था, उन्हीं का वीडियो था। और उन्होंने आज जो icecream बना के हम लोगों को खिलाई है वो ज़बरदस्त थी, बहुत एंजॉय किया हम लोगों ने, बहुत टेस्ट। और ये देखिए मम्मी धीरे धीरे icecream का कोन निकाल रही हैं और क्या बढ़िया कोन निकल कर आया है। और जिसका कैप टूट, जिसका कैप खो चुका था उसमें मम्मी ने प्लास्टिक की जो स्पून लगाई थी वो थोड़ा सा टूट गई है निकालने में, लेकिन बाकी जो कैप थे जिनके वो बहुत ही बढ़िया icecream निकल कर आई हैं बाहर। और हम लोगों ने वैसे ही खाई जैसे कि हम लोग बाहर खाते हैं icecream ठेले से लेके mango वाली या ऑरेंज वाली, वैसे ही हम लोगों ने घर में एंजॉय करा। और टेस्ट बिल्कुल अन मतलब कहते हैं ना अनबीटेबल था, बिल्कुल कोई कह ही नहीं सकता था कि ये बाहर की खा रहे हैं हम लोग icecream या घर की खा रहे हैं। बहुत एंजॉय किया था, लेकिन उसके बाद मेरा सर्दी ज़ुकाम हो गया खाने के बाद, क्योंकि मुझे बिल्कुल भी ये ठंडा वगैरह सूट नहीं करता है। मैं कहीं बाहर बुफ़े वगैरह में भी खाना खाने जाती हूँ तो वहाँ पे ठंडा डेजर्ट्स वगैरह होते हैं, ये लोग खाते हैं, लेकिन मैं अवॉइड ही करती हूँ क्योंकि मेरा गला बैठ जाता है, ज़ुकाम हो जाता है। लेकिन ठीक है, मन करता है तो अब क्या करें, खाना भी चाहिए, ऐसे बिल्कुल ही अपने को रोक नहीं सकते। तो देखिए ये लोग कैसे एंजॉय कर रहे हैं। और मम्मी मुझे भी कह रही हैं अब आ जाओ, वीडियो बंद करो और अपना icecream खाओ वरना पिघल जाएगी। वही मम्मी मुझे अभी देखिए कह रही थी। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को और अपना ध्यान रखिए। Bye and take care.